आज के इस वीडियो में देखिए, आज हम लेखक यशपाल जी का जीवन परिचय देखेंगे, उनकी रचनाएं देखेंगे, भाषा शैली एवं साहित्य में स्थान देखेंगे। तो आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा, नोटिफिकेशन ऑन करके रखिएगा देखिए, ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखिए, जितने भी महत्वपूर्ण लेखक परिचय हैं उनकी सभी के एक सेपरेट प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, चैनल पर आप चेक कर सकते हैं। आप मन चाहे उस लेखक परिचय को कंप्लीट कर सकते हैं। हालांकि सभी करने हैं और सभी आपकी परीक्षा में हर साल पूछे ही जाते हैं, तो उसके ही अकॉर्डिंग मैंने महत्वपूर्ण लेखक परिचय ही आपको पढ़ाए हैं ताकि आपको किसी भी तरह की दिक्कत ना आए। अब हम देखेंगे सबसे पहले इनका जीवन परिचय। देखिए, जीवन परिचय क्या है कि जीवन परिचय के अकॉर्डिंग क्या लिखना है। जीवन परिचय के अकॉर्डिंग हमें लिखना है इनकी ज़िंदगी से संबंधित बातें, जैसे कि इनका जन्म कहाँ हुआ, कौन से सन में हुआ, इनके माता-पिता कौन हैं, इन्होंने अपनी शिक्षा कहाँ से प्राप्त की, कहाँ तक इन्होंने शिक्षा ली, इसके बाद में इनकी मृत्यु कब हुई। तो ऐसी बातें इनके जीवन से जुड़ी हुई हमें जीवन परिचय के अकॉर्डिंग लिखना है। तो आइए शुरू करते हैं, देरी ना करते हुए वीडियो को। तो देखिए, यशपाल का जन्म फिजोरपुर, कहाँ पे? फिजोरपुर छावनी पंजाब में सन 1903 में हुआ था। तो उनका जन्म कहाँ पे हुआ, कौन से सन में? तो फिजोरपुर छावनी पंजाब में सन 1903 में हुआ था। इन्होंने अपनी माँ का, अपनी माँ के संरक्षण इनकी बचाव में कांगड़ा तथा लाहौर से बीए तक शिक्षा प्राप्त की। तो इन्होंने कहाँ से शिक्षा प्राप्त की, किस किस वजह से? तो इन्होंने अपनी माँ के संरक्षण यानी बचाव में कांगड़ा तथा लाहौर से बीए तक इन्होंने शिक्षा प्राप्त की। इसके बाद भगत सिंह एवं सुखदेव से जड़ाव यानी कि इनका मिलन हुआ, मिले ये। इसके कारण स्वतंत्रता संग्राम की क्रांतिकारी धारा में सक्रिय रहे। तो इन्होंने जो क्रांतिकारी धारा चली थी उसमें इन्होंने भाग लिया। इसकी बन इस इनकी बंदी बना, इनको क्या कर लिया गया, बंदी बना लिया गया, क्योंकि ये भी क्रांतिकारी धारा में इन्होंने भी भाग लिया था, इस वजह से इनको भी बंदी बना लिया गया था।
तथा चौदह वर्ष की सजा मिली। कितने वर्ष की सजा मिली फिर इनको? चौदह वर्ष की। मंगल प्रसाद परितोषित, मंगल प्रसाद परितोषित तथा पदभूषण से आपको विभूषित किया गया। तो क्योंकि भारत को आज़ाद करने में इनका भी हाथ था तो इनको पदभूषण से विभूषित किया गया। और सन उन्नीस सौ चौहत्तर में, छिहत्तर में इनका निधन हो गया। इनका निधन कब हुआ? उन्नीस सौ चौहत्तर में। तो ये था इनका जीवन परिचय, यानी कि इनके जीवन से संबंधित बातें। तो ये यहाँ पर मैंने पूरा डिटेल से लिखा है कि क्या क्या इनके जीवन में हुआ। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको छोटा कर सकते हैं, एक दो लाइन आप हटाना चाहते हैं तो हटा सकते हैं, लेकिन आपको सबसे पहले इनका जन्म कहाँ पर हुआ और कौन से सन में हुआ ये ज़रूर लिखना है, और आखिरी एंडिंग में आपको इनकी मृत्यु सन ज़रूर लिखना है। ये दोनों चीज़ें तो आपको हमेशा हर एक लेखक या कवि परिचय में लिखना है। तो आपको अच्छे समझ में आया होगा जीवन परिचय। आइए अब हम देखते हैं इनकी रचनाएं। तो देखिए पहली रचना है ज्ञान दान। क्या है ये? ज्ञानी दानी है एक तो। तर्क का तूफान। देखिए ट्रिक के जरिए मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। देखिए ज्ञानी ध्यानी थे और इन्होंने क्रांतिकारी धारा हुई उसमें उन्होंने भाग लिया था। तो उसमें तर्क का तूफान आया, तूफान आया तो फिर इन्होंने तूफान आया तो क्या भरी? उड़ान भरी। किसकी? पिंजरे की उड़ान भरी। और देखिए जो क्रांतिकारी धारा थी उसमें क्या था? झूठा सच था, झूठा सच दिखाया गया था। और उसमें था एक अमिता नाम की देशद्रोही थी, अमिता नाम की एक देशद्रोही थी। तो ये पांच छह रचनाएं हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ट्रिक के जरिए भी आप करना चाहते हैं तो इस तरह से कर सकते थे कि जो यशपाल जी है वह एक ज्ञानी ध्यानी थे, तो उन्होंने क्रांतिकारी धारा में भाग लिया, तो उसमें तूफान आया, कौन सा? तर्क का। तो उन्होंने फिर तूफान में उड़ान भरी, कौन सी? पिंजरे की उड़ान। उसमें एक अमिता नाम की महिला थी, उसने झूठा सच बताया जो कि देशद्रोही थी। तो आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लीजिए। आगे हम प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए अगला है हमारा भाषा और शैली। देखिए भाषा के अकॉर्डिंग है कि इन्होंने कौन सी भाषा में अपनी काव्य रचनाएं की है। आइए देखते हैं। तो यशपाल ने व्यवहारिक भाषा में साहित्य रचना की है। तो अपनी रचना किसमें की है? व्यवहारिक भाषा में साहित्य रचना की है।
इन्होंने तद्भव, तत्सम, देशज तथा विदेशों शब्दों को आवश्यकता के अनुसार अपनाया, अपना लिया है। तो आवश्यकता के अनुसार इन्होंने तद्भव, तत्सम, देशज और विदेशों शब्दों को भी आवश्यकता के अनुसार अपनाया है। इनका भी आवश्यकता के अनुसार उन्होंने प्रयोग किया है। इसके बाद में मुहावरे एवं लोकोक्तियों से इनकी भाषा में चमत्कार आ गया है। तो मुहावरे से और लोकोक्ति से इनकी भाषा में चमत्कार आ गया है। आइए अब हम देखते हैं इनकी शैली। पहली शैली है वर्णनात्मक शैली। देखिए वर्णनात्मक यानी कि इस शैली का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, तो जब हम किसी भी वस्तु का या भी किसी व्यक्ति का या घटना का वर्णन करते हैं तो उस समय इस शैली का प्रयोग किया जाता है। तो यशपाल ने घटना, स्थिति, वातावरण आदि को वर्णनात्मक शैली में प्रस्तुत किया है। कहाँ पर प्रस्तुत किया है? घटना, स्थिति, वातावरण आदि को वर्णनात्मक शैली में प्रस्तुत किया है। नंबर दो, भावात्मक शैली यानी कि मन की फीलिंग, मन के विचार। भावपूर्ण संदर्भों में भावात्मक शैली का प्रयोग किया है। तो इन्होंने भावपूर्ण संदर्भों में भावात्मक शैली का प्रयोग किया है। नंबर तीन, विवेचनात्मक शैली। विवेचनात्मक शैली कि किसी विषय के विवेचन यानी कि तर्क करने के लिए, तर्क करने में यह शैली प्रयोग किया, की जाती है, की जाती है। इसके बाद है हमारे हास्य व्यंग शैली, हँसी। तो इस शैली में यशपाल ने बड़े सटीक व्यंग तथा हास्य का विधान किया है। तो ये है आपकी चार शैलियाँ हैं, वर्णनात्मक शैली, भावात्मक शैली, विवेचनात्मक शैली और हास्य व्यंग शैली। आइए अब हम देखते हैं इनका साहित्य में स्थान। साहित्य में स्थान बहुत ही सिंपल है कि इनका साहित्य में विशिष्ट स्थान है। इनके लेखन के लिए ये निरंतर स्मरण किए जाएंगे। इनके लेखन के लिए इन्होंने जो योगदान दिया है, जो बातें बताई है हिंदी साहित्य को, उनके लिए इनको सदा ही हिंदी साहित्य क्या करता रहेगा, स्मरण यानी कि याद करता रहेगा। और इन्होंने क्रांतिकारी धारा में भी भाग लिया था, जिसके चलते उनको बंदी बना लिया गया था और उनको चौदह वर्ष की क्या दी गई थी? सजा दी गई थी। तो इनका साहित्य में विशिष्ट स्थान है। इनके लेखन के लिए ये निरंतर स्मरण किए जाएंगे। तो आपको अच्छा समझ में आया होगा। तो आज की इस वीडियो में हमने लेखक यशपाल जी का जीवन परिचय पूरा देख लिया है, पूरे उनकी डिटेल से हमने देखा है आज की इस वीडियो में। आप चाहे तो सभी को कम कम कर सकते हैं, जैसा कि मैंने पढ़ाया आपको इतना ही नहीं लिखना है, अपने अकॉर्डिंग आप ढाल सकते हैं। तो आप अच्छे से कंप्लीट कीजिएगा।